की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि किस तरीके से हमारा जो ताकेमिची होता है वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाता है, लेकिन कैसे भी करके नाओतो उसे समझाने की कोशिश करता है कि अब रोने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें वापस से जाना होगा टाइम के पीछे। एंड यहाँ पर वो वापस से हाथ को मिलाते हैं एंड समय फिर बारह साल पहले का दिखाया गया है जब वो खड़ा होता है शीबा के पास। एंड ये ब्लैक ड्रैगन का मेंबर रह चुका था, जिस पर शिबा कहता है हम काफ़ी अच्छे दोस्त बन सकते हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से ये सब चीज़ें चल रही हैं। दोनों के बीच में बात होती है जहाँ पे ताकेमिची इनको देखकर वो कहता है क्या मैं तुम्हें जानता हूँ, ऐसा वो मन में सोचता है। जहाँ पर हमें दिखाया गया शिबा को, जिस पर वो कहता है मैंने तुम्हें पहले कहीं देखा है। एंड इसके बाद हमें पता चलता है कि एक्चुअली में ये तोमन में सेकंड डिवीजन पर है, यानी कि सेकंड डिवीजन का लीडर है ये हकी शिबा, जो कि इलेवेंथ लीडर है ऑफ ब्लैक ड्रैगन का। एंड ये बात तो उसे काज़ुतोरा ने ज़रूर बताई थी। एंड पीछे पास्ट की यादों को याद करने के दौरान ही वो हीना के पास थोड़ा सोच में बैठ जाता है, जिसके बाद हीना उसकी तारीफ करती है। इस बात से थोड़ा सा ताकेमिची जेलस फील करता है और इस चीज़ को देखने के बाद वो खुद भी उसे काफ़ी इजीली बीट करने के लिए उस बॉल को फेंकता है। एंड काफ़ी बार ऐसा करने के दौरान ही इन दोनों लड़कियों के बीच में थोड़ी सी दोस्ती होने लगती है, क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे को अपनी अपनी चीज़ें शेयर कर रहे होते हैं। एंड ताकेमिची काफ़ी ज़्यादा हार्डर तरीके से मेहनत करके उस गोल को अचीव करने की कोशिश करता है, लेकिन इन द सेंस कि लास्ट में वो हार ही जाता है, जहाँ पर उसने काफ़ी अलग अलग तरीके की जगह पर फाइट करता है, यानी कि गेम के अंदर, एंड वो हर जगह पर हार जाता है शिबा से, यानी कि हक्काई शिबा से। एंड वो कहता है कि चलो हम लोग पिंग पोंग खेलते हैं, जहाँ पर उसकी बड़ी बहन जो कि पीछे ही खड़ी होती है वो कहती कि यहाँ पर पिंग पोंग है ही नहीं, तुम उसके साथ क्या ही खेलोगे, तुम चलो। के बाद यहाँ पे हकाई शिबा ने भी पहचान लिया होता है कि तोमन का फर्स्ट लीडर या को फर्स्ट डिवीजन का लीडर ताकेमिची ही है, जो कि अब उसका फ्रेंड बन चुका है। ताकेमिची अभी भी सोच में होता है क्या ये दोनों भाई बहन हैं। एंड इस चीज़ को पूछने के बाद और जानने के बाद कि ये लड़की कोई और नहीं उसकी बड़ी बहन है, यानी कि हकाई शिबा का, लेकिन इसका कोई भी इंटरेस्ट नहीं है अपनी ड्रैगन ब्लैक ड्रैगन के साथ रहने का। खैर हमें देखने को मिलता है कि जितनी बार भी हीना तारीफ करती है एंड उतनी बार ही जो शिबा होता है वो स्टॉप हो जाता है एंड ऑकवर्ड सी साइलेंस भी हो जाती है।
चीज़ को
उसकी बड़ी बहन एक्सप्लेन करती है कि उसका भाई जब कभी कोई लड़की उसकी तारीफ करती है तो उस दौरान वो एकदम से ब्लैकआउट हो जाता है, लेकिन वापस से टच करने पर वो वापस से नॉर्मल हो जाता है। जिस पर वो सोच रहा होता है ताकेमिची कि ये बंदा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि वो प्रेजेंट में जाकर आई मीन फ्यूचर में जाकर इतना बुरा बन गया कि पैसों के लिए वो किसी की भी जान ले लेता है। एंड इसके जस्ट बाद वो अपने फ्लैशबैक में याद करता है काज़ुतोरा की उस बात को, जहां पर वो पैसों के लिए किसी का भी खून करने को रेडी होता है। एंड इस चीज़ को देखने के बाद वो सोचता है क्या ये ब्लैक ड्रैगन का मेंबर है या फिर तोमन का। भले ही ये सेकंड डिवीजन का लीडर बन चुका है लेकिन ये खतरे से कम नहीं। वहीं पर उसकी बड़ी बहन और वो दोनों बात करते हुए जा रहे होते हैं कि शिबा एक्चुअली में तीन भाई हैं। एंड इस बात को सुनकर हमारा ताकेमिची काफ़ी ज़्यादा शौक पे चला जाता है कि ऐसे कैसे हो सकता है। एंड यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि वो वापस से शांत हो चुका है, जिसके बाद वो उसे फ़ोटो भी ज़रूर दिखाती है, जिस पर वो बताती है जिस लॉक स्क्रीन में तुम बंदे को देख रहे हो उसका नाम मित्सुया है एंड ये दोनों भाई हैं। एक्चुअली में ये तीन भाई हैं लेकिन इन्हें अभी सिर्फ दो भाइयों के बारे में ही बताया गया है। जिसके बाद वो फ्यूचर के बारे में सोचता है एंड ताकेमिची को समझ में नहीं आता कि कौन सा बंदा सही है, या फिर कहूँ काज़ुतोरा सही है या फिर ये। लेकिन यहाँ पर वो पास्ट की बातों को याद करता है कि हाँ ये बुरा हो सकता है क्योंकि फ्यूचर में हमने इसे देखा है और ये ब्लैक ड्रैगन का एक्स मेंबर भी होगा, ऐसा चीज़ भी उस मन में लाता है, जिस पर वो कहता है कि अगर ऐसा है तो हकाई काफ़ी ज़्यादा बैड है। दूसरी तरफ देखने को मिलता है कि जब ये लोग अपने घर पर पहुंचते हैं तभी उसकी बड़ी बहन कहती है हकाई ये काफ़ी ज़्यादा बैड है क्योंकि यहाँ पर मर्डर स्क्वाड खड़ी होती है ब्लैक ड्रैगन की एंड ये एक काफ़ी बैड न्यूज़ होती है, जिस चीज़ को तोमन का फर्स्ट डिवीजन का लीडर या फिर कहूँ ताकेमिची देखता है, जिसकी शर्ट पे लिखा होता है बी एंड डी। इस चीज़ का मतलब वो सोच रहा होता है, जिस पर वो कहता है कि तुम यहाँ से चले जाओ। यहाँ पर ताकेमिची को वापस जाने के लिए कहता है, जिस पर वो कहता है कि फ्यूचर में ये बंदा एक्स ड्रैगन या फिर कहूँ एक्स ब्लैक ड्रैगन का लीडर बनेगा। ताकेमिची हमेशा से हीना को ही प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है, जिस पर वो कहता है कि अब मैं पिस जाऊंगा। एक्चुअली मैं ब्लैक ड्रैगन का एक मेंबर बताता है कि ये बंदा कोई और नहीं, ये फर्स्ट डिवीजन या कहो तोमन का फर्स्ट डिवीजन लीडर है, जिसे मारने के लिए सब लोग उसे भेजते हैं। पर हमें पता चलता है कि सेइशु इनू नाम का ये बंदा जो कि टेंथ जनरेशन ब्लैक ड्रैगन का, का कैप्टन है। और यहाँ पर हमें एक चीज़ और देखने को मिलती है कि वो ऑर्डर जिस भी बंदों को देता है मारने के लिए, उनके सबके बीच में सिर्फ एक बंदा खड़ा होता है और वो कोई और नहीं, और वो होता है हीबा या फिर कहो हक्काई शीबा सॉरी। खैर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है कि वो उसे पीछे हटने के लिए कहता है, जिससे वो ताकेमिची और हीना दोनों को प्रोटेक्ट कर सके। जिस पर वो व्यक्ति कहता है नहीं मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं अपने बॉस का काफ़ी ज़्यादा लॉयल हूँ। इतना कहा ही था कि तभी पंच पड़ जाता है उसके मुंह पर और वो वहीं पर सब लोग शौक हो जाते हैं इस चीज़ को देखकर कि ये बंदा कैसा है। तभी हमें देखने को मिलता है कि इतने ज़्यादा खून खराबे को देखकर उनकी फट जाती है।
क्योंकि हकाई जो ब्लैक ड्रैगन का भाई भी है, वो उससे पीछे हटने के लिए भी कहता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी उसकी बात नहीं सुनता। वो बताता है कि हमारी लॉयल्टी हमारे बॉस के लिए काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए हम उसके भाई को भी मारने से हटेंगे नहीं। तभी उसे एक पंच पड़ता है, आई मीन किक पड़ता है, जो कि उसकी बड़ी बहन ने मारा होता है। एंड ये कहती हुई कि मेरे छोटे भाई से दूर हो जाओ वरना हम तुम्हें मार देंगे। है कि उसे फ़र्क नहीं पड़ता कि सामने कोई लड़की ही हो क्यों ना हो, वो उन्हें भी ख़त्म कर देगा। यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि मर्डर स्क्वाड का मेन लीडर जो कि ब्लैक ड्रैगन का और कोई नहीं, यहाँ पर वो उसका भाई ही है, यानी कि हीबा शिबा का, हकाई शिबा का, सॉरी <laughs> एक्चुअली में यहाँ पर नाम लेना टफ हो रहा है। तभी एक बंदा दौड़कर आता है जो कि ताकेमिची को ज़बरदस्त तरीके से पटक देता है जब ताकेमिची जाने वाला होता है, क्योंकि ताकेमिची काफ़ी ज़्यादा डर चुका था और उसके गर्दन पर एक पेंच पड़ता है जो कि ब्लैक ड्रैगन के लीडर जो कि टेंथ जनरेशन का है एंड ये शिबा फैमिली से बिलोंग करता है और इनडायरेक्टली हकाई शिबा के गर्दन पर पंच मारता है और उसे बहुत ज़्यादा पीटता है। जहाँ पे हीना रोकने की जात करती है तभी उसकी बड़ी बहन उसे रोक लेती है एंड कहती है कि मत जाओ। जहाँ पे ताकेमिची बहुत ज़्यादा घायल हो चुका होता है लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था। जहाँ पर पूछने पर बताया जाता है कि ताकेमिची तोमन का फर्स्ट लीडर है, ये को फर्स्ट डिवीजन लीडर है और तुम्हारे भाई का दोस्त भी है। इस बात को सुनकर ये बोलता है कि ये कैप्टन ऑफ तोमन है और ये चीज़ सुनकर वो बहुत ज़्यादा हंसता है एंड इस चीज़ को सुनने के बाद वो एक ज़बरदस्त और किक मारता है उसके चेहरे पे, जिसकी वजह से उसके दांत के पास से खून निकलना स्टार्ट होता है, लेकिन वो उसे रोक लेता है एंड यहाँ पर वो अपने भाई को ऑर्डर देता है कि तुम अपने इस दोस्त या को तोमन डिवीजन फर्स्ट के कैप्टन को ख़त्म कर दो, तुमने सुना नहीं जो मैंने कहा। और ये कहने के बाद ही एपिसोड वहीं पर बूम। नेक्स्ट एपिसोड इसका जल्दी आएगा तो मैं इसे नेक्स्ट एपिसोड को नेक्स्ट वीक पर जल्दी से एक्सप्लेन करूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। जो मेरा न्यू चैनल है उसे भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, take care and bye bye.